हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विजय और आज की वीडियो में हम बात करेंगे लीनियर प्रोबिंग ये जानेंगे लीनियर प्रोबिंग किस तरह से काम करती है, इसको कैसे यूज़ करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इससे पहले वाली वीडियो में हमने बात की थी ओपन एड्रेस की, जहाँ पर हम लोग डाटा को अपने रख रहे थे, ठीक है, अपनी टेबल पे हैशिंग की मदद से, और अगर कोई कोलिजन हो रहा था तो उसमें हम इसको रिजॉल्व कर रहे थे। अब देखिए, रिजॉल्व करने के डिफरेंट डिफरेंट टेक्निक हो सकती हैं, ठीक है, जैसे लीनियर प्रोबिंग हो गया, क्वाड्रेटिक प्रोबिंग हो गया। आज हम बात करेंगे लीनियर प्रोबिंग की। हमारे पास एक सेट ऑफ डाटा है, ठीक है, इसको मुझे क्या करना है, यहाँ पर इससे मैप करना है, मतलब इस टेबल में मुझे इसको सेव कराना है। तो यहाँ पर देखिए लीनियर प्रोबिंग में क्या होता है, जब भी आपका कोलिजन होता है तो आप क्या करते हैं, डायरेक्ट उसकी नेक्स्ट वाली वैल्यू पे जंप कर जाते हैं, जो डायरेक्ट बात होती है उसकी, ठीक है। तो अगर मान लीजिए यहाँ पर मेरे पास डाटा है, ए है, बी है, ठीक है, सी है यहाँ पर, और यहाँ पर डी है, यहाँ पर ई है, यहाँ पर एफ है, ठीक है, और यहाँ पर हैशिंग फंक्शन हमने लगाया किसी डाटा पे, ठीक है, और उसने मुझे वैल्यू क्या दे दी, ए दे दी, मतलब जो लोकेशन है वो जीरो लोकेशन दे दी, ठीक है। तो उस केस में क्या होगा, यहाँ पर पहला कोलिजन मेरे को मिल गया, तो उसके बाद मैं डाटा कहाँ फिट करने की कोशिश करूँगा, सेकंड लोकेशन पे, इसके जो बात होगी डायरेक्ट बी पे, फिर बी में भी कोलिजन हो जाएगा तो मैं यहाँ पर सी पे एंटर करने की कोशिश करूँगा, ठीक है। अगर हैशिंग फंक्शन ने, ठीक है, हमें यहाँ पर डी लोकेशन दी, डी में मुझे कोलिजन मिल गया, तो मैं उसके बाद वाले में इसको फिट करने की कोशिश करूँगा, ठीक है। तो ये आपकी होती है लीनियर प्रोबिंग। अब किस तरह से अचीव की जाती है वो देख लेते हैं। हमारे पास एक हैशिंग फंक्शन है, ठीक है, जिसमें हमारा यूनिवर्सल सेट है, जिसको मैं मैप कर रहा हूँ किससे, अपने जो टेबल का साइज़ है उनकी लोकेशन से, ठीक है, जैसे वन टू थ्री फोर, और यहाँ पर साइज़ कितने तक होगा, एस जेड माइनस वन। यहाँ पर मैंने साइज़ दिया हुआ एस जेड से रिप्रेजेंट कर रहा हूँ मैं, तो यहाँ पर इतनी इस इस लोकेशन से मैं रिप्रेजेंट कर सकता हूँ, ठीक है। अगर मेरे वहाँ कोई प्रॉब्लम आती है, ठीक है, हैशिंग में कोई प्रॉब्लम आती है, कोलिजन होता है, ठीक है, कोई डाटा किसी ने भेजा और उसकी को मैंने स्पेसिफिक लोकेशन दे दी, ठीक है, जैसे मैंने जीरो लोकेशन दे दी, यहाँ पर कोई डाटा इसने भेजा, ठीक है, अगर कोलिजन हो जाता है इस केस में, तो मैं क्या करूँगा, इसी हैशिंग फंक्शन में थोड़ा सा मॉडिफिकेशन करूँगा। अगर हमारा कोलिजन होगा तो हम लोग क्या करेंगे, इस हैशिंग फंक्शन को थोड़ा मॉडिफाई कर लेंगे। यहाँ एच डैश लिख रहा हूँ मैं, ठीक है, ये मॉडिफाइड वर्जन है आपका, ठीक है। इसमें हम पहले सबसे पहले डाटा ले लेंगे, ठीक है, और फिर कोलिजन की वैल्यू आई में सेव करा लूँगा मैं, ठीक है। आप सी भी ले सकते हैं यहाँ वेरिएबल, कोई ज़रूरी नहीं है। फिर हम लोग क्या करेंगे, जो हमारा हैशिंग फंक्शन है, ठीक है, उसमें हमने डाटा पास किया, फिर उसमें मैंने वैल्यू ऐड करी कोलिजन वाली, और फिर इसका मॉड निकाल दिया, ठीक है, मॉड एस जेड। अगर हमारे केस में क्या होता है, पहला कोलिजन होगा तो इस केस में क्या होगा, जैसे डाटा आया और पहला कोलिजन है तो क्या होगा, आपका जो हैशिंग फंक्शन ने डाटा दिया, वैल्यू दी, उसमें हम वन ऐड कर देंगे और उसका फिर मॉड निकाल देंगे, इस तरीके से। ये इसका काइंड ऑफ फॉर्मूला समझ समझ सकते हैं आप। जैसे कि यहाँ पर एच डाटा ने क्या दिया, जीरो पोजीशन दी मेरे को, ठीक है, इसमें मैं वन ऐड कर दूंगा और मॉड क्या है आपका, मॉड है आपका नाइन, ठीक है। यहाँ पर टोटल वैल्यू कितनी है, टेन वैल्यू है, क्योंकि नाइन यहाँ पर एड्रेस आ रहा है, तो यहाँ पर टोटल साइज कितना होगा, टेन होगा। तो टेन से इसको मॉड कर देंगे तो कितना आएगा आपका, वन ही आएगा, तो ये वन लोकेशन पे चले जाएगा, ठीक है। अगर सेकंड कोलिजन मेरे को यहाँ पर मिलता है, ठीक है, तो यहाँ पर आई की वैल्यू कितनी हो जाएगी, टू हो जाएगी। इसका मतलब क्या होगा, एच के डाटा पे हम लोग क्या कर देंगे, टू ऐड कर देंगे, ठीक है, मतलब जो हैशिंग फंक्शन जो वैल्यू देगा उसमें टू ऐड कर देंगे, फिर उसका मॉड निकाल देंगे एस जेड के साथ।
तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, देखिए ने कितना दिया था हमें, जीरो दिया था, जीरो में हम लोग टू पोजीशन ऐड कर देंगे, फिर मॉड निकाल देंगे टेन के साथ, तो यहाँ पर कितना निकल जाएगी वैल्यू, टू निकल जाएगी, तो ये सेकंड पोजीशन पहुंच जाएगा। और वहाँ पर कोलिजन होगा तो ठीक है, वरना आगे को बढ़ते रहेंगे, इस तरह से वैल्यू आपकी बढ़ती रहेगी। अब देखिए इसमें दो प्रॉब्लम हमें देखने को मिलती है, यहाँ पर प्रॉब्लम्स की बात कर लेते हैं। पहली प्रॉब्लम क्या है, पहली प्रॉब्लम को नेम देते हैं हम प्राइमरी, प्राइमरी क्लस्टर। सेकंड होता है हमारा सेकेंडरी क्लस्टर। ये क्या है हमारी Clustering, वैसे ये प्रॉब्लम का नाम है Clustering, ठीक है। तो ये दो प्रॉब्लम हमारे को देखने को मिलती है। ये दो प्रॉब्लम है क्या, एक एक करके डिस्कस करते हैं। पहले हम लोग बात करेंगे प्राइमरी Clustering की, पीसी लिख रहा हूँ, ठीक है, यहाँ पर प्राइमरी क्लस्टर। ये प्रॉब्लम क्या कहलाती है, देखिए इस प्रॉब्लम में क्या होता है कि आपके पास जो डाटा रखा हुआ है, ठीक है, उसमें यहाँ पर लगातार वैल्यू ऐड है वन बी सी डी ई, इस तरीके से यहाँ पर गैप बने हुए हैं, फिर कुछ छूटे हुए हैं, फिर यहाँ पर लगातार वैल्यू ऐड हो रखी है, यहाँ पर एफ जी फिर एच फिर आई और छूटी हुई है, ठीक है, कुछ एड्रेस छूटे हुए हैं इस तरीके से। तो यहाँ पर ये जो प्रॉब्लम होती है इसको क्या कहते हैं, बोलते हैं प्राइमरी Clustering बोलते हैं, ठीक है। क्योंकि मान लीजिए आपके हैश फंक्शन ने जो वैल्यू दे दी वो पोजीशन दे दी यहाँ पर, तो आपको क्या करना पड़ेगा, फिर से पर्टिकुलर ये कोलिजन, ये कोलिजन, यहाँ कोलिजन, यहाँ कोलिजन, फिर आपका डाटा जाके ऐड होगा। तो ये होता है आपका प्राइमरी कोलिजन, ठीक है। और यहाँ पर देखिए एक क्वेश्चन ज़्यादातर फ्रिक्वेंटली गेट में पूछा जाता है या कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछा जाता है आपका कि यहाँ पर जो ये वैल्यू आ रही है, इस पोजीशन में जो वैल्यू आएगी इसकी प्रोबेबिलिटी कितनी होगी। अब देखिए अगर हमारा जो साइज़ है वो एस जेड है तो हर किसी की प्रोबेबिलिटी कितनी होनी चाहिए, क्योंकि हमें पता है हैशिंग में यहाँ पर हर किसी में एक ही डाटा सेव होगा, तो यहाँ पर हर किसी की प्रोबेबिलिटी कितनी होगी, वन अपॉन एस जेड, ठीक है। लेकिन इस केस में यहाँ पर जो ये लोकेशन है ई के बाद वाली लोकेशन, इसमें आपकी प्रोबेबिलिटी चेंज हो जाएगी। क्यों? क्योंकि यहाँ पर देखिए पहले तो किसकी खुद की probability one upon S Z है, ठीक है, फिर इसमें और प्रोबेबिलिटी भी ऐड होंगी। कौन कौन सी प्रोबेबिलिटी ऐड होंगी आपकी, अगर हैशिंग वैल्यू ने जीरो पोजीशन दी तब भी आपका डाटा इसी में जाके एंड होगा, क्योंकि ये एम्प्टी लोकेशन होगी, तो ए से ए में नहीं आएगा, बी में नहीं आएगा, सी में नहीं आएगा, डी में नहीं आएगा, ई में नहीं आएगा, तो कहाँ पर आएगा, इस लोकेशन पर आएगा जहाँ हमारा डॉट लगा हुआ है। उसी तरह से अगर बी दी हैश ने टेबल, हैश, हैश ने बी पोजीशन दी, ठीक है, बी वाली लोकेशन दी, मतलब वन लोकेशन दी, तो वहाँ पर फिर भी डाटा कहाँ पर आएगा, इस डॉट में ही आएगा। सी में भी ऐसी होगा, डी में भी ऐसी होगा, ई में भी ऐसी होगा, तो इन सब की प्रोबेबिलिटी भी आपकी ऐड हो जाएगी। तो इन सब की प्रोबेबिलिटी कैसे कैलकुलेट करते हैं, ठीक है, जितने नंबर ऑफ डाटा लेने से एक दो तीन चार डाटा लें, ठीक है, पाँच data plus one upon S Z इसकी प्रोबेबिलिटी होगी। हमारे केस में इसको मैं क्या मान लेता हूँ, इसको अगर मैं आई मान लूँगा तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, फॉर्मूला बन जाएगा I plus one upon S Z, ठीक है, ये बात समझ रहे हैं। तो यहाँ पर ये क्या बन जाएगी, इसकी प्रोबेबिलिटी बन जाएगी, ठीक है, ठीक है, किसी भी एलिमेंट के इंसर्ट होने की प्रोबेबिलिटी कितनी होगी, ठीक है। तो ये होता है आपका प्राइमरी क्लस्टर। अब क्या होता है सेकेंडरी क्लस्टर क्या होता है, ठीक है। अब देखिए सेकेंडरी क्लस्टर की बात करते हैं।
देखिए सेकेंडरी क्लस्टर में मान लीजिए यहाँ पर आपने कोई डाटा भेजा, ठीक है, मैं मैं भेज रहा हूँ टू, मैंने टू डाटा भेजा, इसने मुझे जो वैल्यू निकाल के दी हैश फंक्शन ने, ये निकाल के दी ज़ीरो पोजीशन। फिर मैंने एक डाटा भेजा यहाँ पर सिक्स या सिक्सटीन कह लीजिए, ठीक है, यहाँ पर हैश फंक्शन ने मुझे जीरो वैल्यू निकाल के दी। अब देखिए हो सकता है कि आपकी जीरो जो पोजीशन हो वो फिल हो, ठीक है, उसके बाद ये किस पे जाएगा, वन पे जाएगा, फिर टू पे जाएगा, फिर थ्री पे जाएगा, फिर फोर पे जाएगा, ऐसे जाते रहेगा जब तक साइज़ आपका कंप्लीट नहीं हो जाता। इसी तरह से एच सिक्सटीन क्या करेगा, यहाँ पर जो सिक्सटीन डाटा होगा ये भी क्या करेगा, जीरो से लेकर वन तक जाएगा, टू से लेकर तीन पे, फिर फोर में, और फिर एस जेड माइनस वन पे। तो यहाँ पर देखिए सेम सेम लोकेशन को बार बार ही एक्सेस करते जा रहे हैं। जैसे एच टू हो गया, पहले जीरो पे जा रहा है, फिर वन पे जा रहा है, फिर टू पे। इसी तरह से एच सिक्सटीन भी आपका क्या रहा है, पहले जीरो पे जाएगा, फिर वन पे जाएगा, फिर टू पे जाएगा, फिर थ्री जाएगा। ये जो प्रॉब्लम आपको दिखाई दे रही है इसी को हम लोग कहते हैं सेकेंडरी क्लस्टर। जब आपका जो हैशिंग फंक्शन होता है वो सेम वैल्यू निकाल के दे देता है और वहाँ पर आपका कोलिजन हो रहा होता है, और जब कोलिजन हो जाएगा तो वो सेम पाथ को फॉलो करेंगे, जैसे वन टू थ्री फोर, ठीक है। और यहाँ पर भी देखिए one two three four same path को ये फॉलो करते हुए चलें, तो इसे हम लोग कहते हैं सेकेंडरी क्लस्टर। यहाँ पर मैं छोटी सी रिक्वेस्ट आपसे करना चाहूँगा, हमारा एक दूसरा चैनल भी है CS Geeks two point O, जहाँ पर हम आपके गेट के रिलेटेड सब्जेक्ट जो सी एस सी में पूछे जाते हैं वो वहाँ पर कवर करते हैं। तो अगर आपको सी एस सी के सब्जेक्ट्स पढ़ने में इंटरेस्ट है, जैसे डाटा स्ट्रक्चर हो गया, एल्गोरिथम हो गया, सी हो गया, डाटाबेस हो गया, ठीक है, कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन हो गया, ठीक है, ऑपरेटिंग सिस्टम हो गया, वहाँ पर डिटेल में हम लोग वहाँ पर पढ़ा रहे हैं। और साथ ही साथ हम लोग आपके वहाँ पर गेट के क्वेश्चन भी सॉल्व करवा रहे हैं आपको, ताकि आपको और डिटेल में अच्छे से आपकी तैयारी हो सके और इंटरव्यू के लिए आप अच्छे से प्रिपेयर हो सकें। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और यहाँ पर आपको आई बटन पे भी फ्लैश हो रहा होगा, उस पर जाके आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतने ही रखेंगे। Thank you watching, good bye, take care.